नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल Puja Path Upay में आपका हृदय से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि धन, वैभव,संपदा, लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए rudrabhishek आप घर पर खुद ही कैसे करें। दोस्तों, वैसे तो rudrabhishek आप कभी भी करा सकते हैं और खुद भी कर सकते हैं, लेकिन ये सावन के महीने में, वो भी सोमवार के दिन या त्रयोदशी के दिन या सावन की शिवरात्रि पर करने से ये अनंत गुना फल देने वाला होता है। दोस्तों, आप कैसे करें घर पर rudrabhishek, वो भी बहुत ही कम सामग्री से। तो इसको देखने के लिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी का बटन जरूर दबा दीजिएगा। दोस्तों, rudrabhishek करने के लिए सबसे पहले आपके पास एक शिवलिंग होना बहुत जरूरी है। सबसे पहले अब आपको एक धुली हुई परात या थाली एक बड़े साइज की ले सकते हैं। थाली आप तांबे की भी ले सकते हैं और यदि आपके पास ना हो तो आप स्टील की भी ले सकते हैं। वैसे आपके पास फूल की थाली हो तो ये सर्वोत्तम होगी। अब आपको दोस्तों क्या करना है, अब आप थाली को गंगा जल से पवित्र कर लें और उसको पोंछ लें। उसके बाद आप हल्दी या चंदन से एक स्वास्तिक बना लें। अब दोस्तों आप थोड़े से चावल डाल दें, उस स्वास्तिक के ऊपर रख लें। इसके बाद आप एक बेलपत्र उल्टा करके रख लें, स्वास्तिक के ही ऊपर आपको रख लेना है। इसके ऊपर आप शिवलिंग को रखें, बेलपत्र को उल्टा रखना है। यदि आपके पास पूरा शिव परिवार है तो आप उसको भी रख करके rudrabhishek का पूजन कर सकते हैं। अब आप सीधे हाथ में थोड़ा सा चावल, फूल, रोली, ये सभी चीजें हाथ में लेकर के और गणेश जी का, गौरी मैया का, कार्तिकेय का, नंदी का, नाग देवता का और भगवान भोलेनाथ का ध्यान करके उनका आह्वान करें और शिवलिंग पर चढ़ा दें। ओम नमः शिवाय का जाप निरंतर करते रहें। अब दोस्तों आप गंगा जल से शिवलिंग को स्नान कराएं। यदि गंगा जल आपके पास थोड़ा है तो सादा जल ही जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला करके स्नान करा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आप दूध, दही, घी, शहद, गंगा जल मिला करके पंचामृत बना करके भगवान को स्नान कराएं और मन में ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय का जाप निरंतर करते रहें। भगवान के शिवलिंग के ऊपर थोड़ा थोड़ा आप उंगलियों से उनको मल मल कर स्नान जरूर कराएं।
किस चीज से अभिषेक करने पर क्या फल मिलता है, इसका वीडियो मैं आपके साथ पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। चैनल पर जा करके आप उसको भी चेक कर सकते हैं या इस वीडियो के लास्ट में आपको वो वीडियो भी मिल जाएगी। अब दोस्तों आप एक बेलपत्र लें और उस पर थोड़े से चावल, चंदन, फूल और थोड़ा सा मीठा रखकर भगवान को समर्पित करें और आपकी जो मनोकामना हो वो पूरी करने के लिए भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना करें। बेलपत्र को भगवान पर समर्पित कर दें। इसके बाद दोस्तों अब आप सादा जल से उसमें थोड़ा सा गंगा जल मिला करके भगवान को फिर से स्नान करा लें और फिर उन्हें पोंछ लें। अच्छे से तौलिए से या रुमाल से उनको पोंछ लेना है। अब भगवान को आसन पर बैठा लेना है। जिस भी आसन में आप उन्हें बैठाते हो अपने घर पर, वैसे ही आप उनको बिठा लें। अब शिवलिंग के ऊपर आप चंदन से त्रिकुंड बना दें और थोड़ा सा भगवान पे इत्र चढ़ा दें। इत्र लगाने से हमारे मन को बहुत सुख, शांति और वैभव की प्राप्ति होती है। अब भगवान को वस्त्र समर्पित करने हैं। वस्त्र आप जनेऊ पहना सकते हैं या कोई आप पीला वस्त्र उनको पहना सकते हैं। वैसे जनेऊ पहनाना ज्यादा उत्तम होता है। अब दोस्तों आप भगवान भोलेनाथ के बारह ज्योतिर्लिंगों का नाम लेते हुए भगवान पर अब सभी चीजों को समर्पित करना है। आपके पास जो चीज उपलब्ध हो आप वो चढ़ा सकते हैं। जैसे अब आप चावल, काली मिर्च, लौंग, इलायची, कमलगट्टा, सुपारी, नवैद यानी कोई भी मीठा प्रसाद, फल, धतूरा, फूल, मेवा, बेलपत्र, समीपत्र, आप जो भी आपके पास हो इनमें से चीजें वो आप चढ़ा दें। और कुबेरेश्वर महादेव का नाम लेते हुए भगवान का पूजन करें और उनसे प्रार्थना करें तो कुबेर भंडारी आपके भंडार जरूर भरे रखेंगे। अखंड सुहाग पाने के लिए महिलाएं गौरी मैया पे सात फूल गुलाब के समर्पित करें और उनसे आशीर्वाद लें। गौरी मैया और भगवान भोलेनाथ आपको अखंड सुहाग का आशीर्वाद देंगे। इसके बाद आप धूप और दीप प्रज्वलित करें और भगवान भोलेनाथ की आरती करें।
और आप अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए भगवान से विनती करें। इसके बाद आप भगवान को रिझाने के लिए शिव चालीसा का पाठ कर सकते हैं, रुद्राष्टक का पाठ कर सकते हैं, या आपको कुछ नहीं आता है तो भगवान का आप भजन कर सकते हैं, कोई उनको गीत सुना सकते हैं। तो मित्रों, ये बहुत ही सरल विधि से मैंने आपको स्वयं ही रुद्राभिषेक कैसे किया जाता है बताया है। यदि आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में हर हर शंभू भोलेनाथ लिखिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसको सभी के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा और लाइक they दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हर हर महादेव दोस्तों।